Welcome to our channel जिसका नाम है Profit Traders. तो दोस्तों मार्केट में एक छोटा सा डिप देखने के लिए मिल रहा है जो बहुत बहुत अच्छी बात है। ओके, हम लोगों ने कल ही बात की थी कि बिटकॉइन का फ्यूचर्स जो है वो ऑलरेडी बाईस तीन सौ नब्बे पे क्लोज हुआ है। कल हम लोग कुछ तेईस हजार डॉलर्स के करीब थे, तो अगर वहाँ कैंडल क्लोज होती तो हम लोगों को वो गैप फिल करने नीचे आना पड़ता। ओके, बट एटलीस्ट हम लोग ऑलरेडी बाईस पाँच सौ पे है, सो कुछ ज्यादा बड़ा गैप होगा नहीं और एक कैंडल जो है वो अच्छी खासी क्लोज भी दे देगी। ओके, स्टिल अगर हम लोग देखें, अगर कैंडल अगले दो घंटे में यहीं पे भी क्लोज हो जाए बाईस पाँच सौ पे भी, तब भी हम लोग जो है वो अगस्त से बाद ओके पहली ऐसी कैंडल है जो इतनी हाई क्लोज करेंगे, उससे पहले कुछ भी नहीं। और अगर ये कैंडल वहीं तेईस हजार तीन सौ पचास पे क्लोज होती तो मेरे भाई सारे रिकॉर्ड टूट जाते। हम लोग जो है ये कैंडल लास्ट हम लोगों ने यहाँ क्लोज की थी जुलाई में, सो उसी के बराबर या इनफैक्ट उससे ऊपर ये कैंडल क्लोज होती। बट टिल डेट सब कुछ सही है, कैंडल क्लोज होने में अभी भी दो घंटे, सो होपफुली हम लोग यहीं कहीं क्लोज करें, जो बहुत अच्छी बात है। अभी भी एक फ्यूचर्स का गैप जो है वो नीचे खाली पड़ा है। ओके, सो अगेन मुझसे पूछो तो मुझे अभी भी वही लगता है हम लोग वो गैप पहले फिल करेंगे और बाद में ये वाला गैप जो अट्ठाईस हजार वाला गैप है ना, ये ऑलमोस्ट उनतीस हजार वाला गैप, वो हम लोग बाद में फिल करेंगे, पहले यही गैप फिल करने जाएंगे। सो तुम्हें मैं बार बार वही बोल रहा हूँ, यहाँ बिल्कुल ओवर बुलिश मत होना। एक और चीज, तुम्हें ना हमेशा ये चेक कर लेना चाहिए जब भी तुम एकदम ओवर बुलिश हो ना कि ये टाइम अच्छा है कि मैं लॉन्ग ट्रेड ले लूं, तो यहाँ पे ना ये G M X I O करके हम लोगों ने जी एम एक्स टोकन बहुत बार सुना है। सो अगर तुम इनकी वेबसाइट के ऊपर जाओगे ना तो इनकी वेबसाइट के ऊपर ये बताते हैं कि लॉन्ग टू शॉर्ट रेशो क्या चल रहा है। तो basically long to short ratio का मतलब क्या है, कितने लोग लॉन्ग है और कितने लोग शॉर्ट है। ओके, Binance के ऊपर भी वो दिखाता है, बट Binance के ऊपर ना क्योंकि तुम देखो वो सेंट्रलाइज्ड एक्सचेंज है, सो अब मुझे नहीं पता वो कितना जेन्युइन है या कितना सही से वो डेटा सामने आता है, बट एटलीस्ट ये decentralized एक्सचेंज है ना, तो इनका डेटा जो है वो क्रिस्टल क्लियर होता है। सो यहाँ अगर तुम देखोगे तो लॉन्ग पोजीशंस कितने हैं, एक लाख सिक्सटी एट, मतलब वन सिक्सटी एट मिलियन के एक लाख नहीं, वन सिक्सटी एट मिलियन जो है वो लॉन्ग्स है, और उसके सामने अगर तुम शॉर्ट्स देखते हो तो सिर्फ इक्कीस मिलियन है, मतलब आठ लॉन्ग के बराबर एक शॉर्ट है। ओके, सो इतने ज्यादा लोग यहाँ जो है वो लॉन्ग कर रहे हैं, और जब ऐसा होता है तो तुम्हें पता है क्या होगा, ओके, मार्केट मेकर्स को क्या चाहिए भैया? पैसा। अब फिलहाल पैसा निकालने के लिए कहाँ है? जहां ये लॉन्ग वाले बैठे, ना कि शॉर्ट वाले। तो इसीलिए तुम्हें थोड़ा स्मार्टली खेलना चाहिए। ओके, हम लोग अगर बार बार बोल रहे हैं कि प्रॉफिट्स ले लो, प्रॉफिट्स ले लो, उसकी सिंपल सी वजह यही है कि हो सकता है बिटकॉइन वापस बीस हजार पे जाए तो तुम्हें और एक्यूमुलेट करने का मौका मिलेगा। बट ये सिर्फ और सिर्फ ट्रेड वालों के लिए है। ओके, बिल्कुल भी अपने इन्वेस्टमेंट पोर्टफोलियो का हाथ मत लगाना, उसे बिल्कुल मत बेचना। मैंने मैंने बार बार बोला, जो altcoins हम लोगों ने लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड किए हैं ना हम उन्हें छुएंगे, ना हम बिटकॉइन और इथीरियम को छुएंगे। बट जो टोकन शॉर्ट टर्म के लिए थे, गाला, विरासिटी, आज मैं विरासिटी की भी बात बताता हूँ, सो उसमें से भी हम लोग थोड़े प्रॉफिट्स निकाल के हमारे ये नए टोकन जो बहुत छोटा टोकन है जो हमें 100X के गेन्स दे सकता है, हम लोग उसमें डालेंगे। ओके, बट अगेन तुम्हें थोड़ा स्मार्टली खेलना है। तुमने देखा वो टोकन ने तुम्हें पैसा बना के दिया, डबल किया, ट्रिपल किया, निकालो थोड़ा सा पैसा और वो पैसा दूसरे टोकन है। ओके, सो इसीलिए मुझे अभी भी लगता है हम लोग पहले ये गैप फिल करेंगे और उसके बाद हम लोग जो है वो अट्ठाईस हजार के लिए जाएंगे, और जो अच्छा भी है मार्केट के लिए, क्यों हम लोग अट्ठाईस हजार पे जाके वापस बीस हजार पे आए, वो थोड़ा ज्यादा रिस्की है। ओके, सो इसीलिए मेक श्योर जिन टोकन्स में ऑलरेडी पैसा डबल ट्रिपल हो चुका है थोड़ा थोड़ा निकाल लो। ओके, और एक चीज और मैंने हमेशा बोला था, बुरी मार्केट में डीसीए करना है। हम लोग डॉलर कॉस्ट एवरेज करते गए, अच्छी मार्केट में हमें पीटीए करना है, प्रॉफिट टेकिंग एवरेजिंग। सही है यार। ओके, सो पीटीए करो अभी। ओके, सो ओवरऑल तुम अगर देखोगे तो मार्केट बंद थी तो कुछ खास अभी है नहीं, उसके लिए हम लोगों को न्यूज वगैरह हमें कल मिलेगी। Ripple का केस जो है वो अभी भी चल रहा है, सो ये एक मैसिव न्यूज है। सो अगर एसईसी जो है वो केस हार जाता है तो ये पूरे crypto कम्युनिटी के लिए बहुत बड़ी बात है। अगर नहीं तो तुम वो गैप फिल होते हुए देखने वाले हो। ओके, कुछ ना कुछ बहाना हमें डेफिनेटली मिलेगा, बट हम लोग वो गैप फिल करेंगे। बट अगेन एसईसी अगर ये केस हारता तो भैया XRP इतने तकड़े गेन्स देने वाला, जो टोकन अभी तक उसने तीन साढ़े तीन डॉलर को नहीं छुआ ना, वो खट से छूने वाला है। मतलब पंद्रह दिन बीस दिन उतने में वो जो है वो तीन साढ़े तीन डॉलर छू देगा। सो मेक श्योर पोर्टफोलियो में थोड़ा सा रखना वो टोकन। ओके, बाकी ओवरऑल अगर हम लोग देखें तो मार्केट तुम देख सकते हो सवा दो परसेंट डाउन है, जो बहुत अच्छी बात है, कोई दिक्कत नहीं है इसमें। हम लोग बाईस पांच सौ पे है, बिटकॉइन तीन परसेंट, इथीरियम सवा दो परसेंट। सो सब टोकन जो है वो थोड़े थोड़े रेड में है, बट कुछ टोकन भैया बहुत अलग लेवल की रैली दिखा रहे हैं, उसमें तुम देख सकते हो एक्सी इन्फिनिटी, और ये टोकन मैंने बार बार बोला है इसे मत गवाना। ओके, ये टोकन तुम्हारे पोर्टफोलियो में होना चाहिए। सबसे बड़ा गेम जो है, जो एटलीस्ट ब्लॉकचेन के ऊपर है, सो भैया वो यहाँ है।
पंद्रह डॉलर्स पे आप लोगों ने सबने मेरी स्टोरी सुनी, एटलीस्ट जो मुझे फॉलो करते हैं, पंद्रह डॉलर्स पे हमें एक भाई ने बोला था Profit Traders ग्रुप में पिंग करके ये टोकन कैसा है, इसे बाय करे कि नहीं। तब वो अपने ऑल टाइम हाई पे चल रहा था। हमने बोला नहीं, जब थोड़ा डिप आएगा तो बाय करेंगे। पंद्रह से वो एक सौ पैंसठ डॉलर्स पे गया और कोई डिप नहीं दिया। आज वो ग्यारह डॉलर्स पे मिल रहा है। थोड़े दिन पहले वो पांच के छह डॉलर्स पे था। सो अगेन इस टोकन को बिल्कुल मिस मत करना और पोर्टफोलियो में ऐड करके रखो। ऑस्मोसिस कॉस्मो के ऊपर, अपना एटम के ऊपर बना हुआ एक एक्सचेंज है। तो अगेन वो भी आज ग्यारह परसेंट ऊपर है, फैंटम आठ परसेंट ऊपर है। इसके ऊपर मैंने रिसेंटली वीडियो नहीं बनाई, बट मैं डेफिनेटली बनाऊंगा, बट तुम मेरे वीडियो का वेट मत करना, ये बहुत अच्छा टोकन है, डिप्स में एक्यूमुलेट करो। ओके, बाकी भी अगर हम लोग देखें तो टोकन्स अच्छी खासी रिकवरी दिखा रहे हैं, चाहे मार्केट रेड में है, बट होता वही है ना, पैसा पहले बिटकॉइन में, बिटकॉइन के बाद बड़े टोकन्स में, बड़े के बाद छोटे, लास्ट में मीम्स, मीम्स के बाद भैया गेम खत्म। ओके, तो जिस दिन शीबा और DOGE दोनों ने मिलके तुम्हें तीस तीस चालीस चालीस परसेंट के गेम्स एक ही दिन में दिए, तुम्हें पता है वहां गेम खत्म हो गया। सो ये हमेशा याद रखना। ओके, तो चलिए अब हम लोग बात करते हैं, ठीक है, टोकन हम लोगों ने देखे, बट जो हमारा आज का टोकन है उसका नाम है crustnetwork. अब ये टोकन क्यों, वजह बहुत बहुत सिंपल। ओके, सबसे पहले ये वेब थ्री के ऊपर प्रोजेक्ट है, ये Polkadot के इकोसिस्टम का है। जैसे हम लोगों ने अभी ऑस्मो देखा ना, वो एटम का है, ये Polkadot के ऊपर है। तो Polkadot के ऊपर जितनी भी हम लोग decentralized स्टोरेज देखने वाले हैं वो ये टोकन प्रोवाइड करने वाला है, चाहे वो वेब थ्री पॉइंट ओ पे है, चाहे वो वेब टू पॉइंट ओ के ऊपर है वो प्रोजेक्ट। ओके, और उसके अलावा ये प्रोजेक्ट जो है ना, तुम यहाँ देख सकते हो इसके यूज केसेस, तो ढेर सारे यूज केसेस है। ओके, अगेन फाइल कॉइन में हमने पैसा डाल के रखा है, राइट, और फाइल कॉइन ने भी हमारा पैसा डबल किया है, सो थोड़ा सा पैसा वहां से निकलेगा। ओके, उसके बाद हम लोग थोड़ा पैसा निकालेंगे विरासिटी से। अब मैं वापस एक बार इस टोकन के ऊपर आता हूँ, बट एक बार हम लोग विरासिटी जो भी है भैया ये विरासिटी उसकी बात कर ले। सो विरासिटी अगर तुम देखोगे तो ये टोकन हम लोगों ने यहाँ कहीं बाय किया था, वहां से ऑलरेडी पैसा ढाई गुना हो चुका है। हम लोग एक रेजिस्टेंस के पास है, मेक श्योर यहाँ से थोड़ा पैसा निकालो। ओके, सो इनफैक्ट अगर मेरा पैसा ढाई गुना हुआ है तो भैया वन एक्स मेरा यहाँ से निकलेगा, थोड़ा सा फाइल कॉइन से निकलेगा और वो पैसा जाएगा इस टोकन में। वजह फंडामेंटली बहुत जबरदस्त वेब थ्री पॉइंट ओ के लिए ये स्टोरेज प्रोवाइड करता है, NFTs के लिए ये स्टोरेज प्रोवाइड करता है, मेटावर्स प्रोजेक्ट्स के लिए ये स्टोरेज प्रोवाइड करेगा। मार्केट कैप बहुत बहुत छोटा, रिस्क है कि पैसा पूरा का पूरा डूब जाए, ओके, क्योंकि बहुत छोटा प्रोजेक्ट है। बट एक चीज अगर हम लोग यहाँ देखेंगे तो ये प्रोजेक्ट जो है ना वो लॉन्च हुआ था दो हज़ार बीस में, छह डॉलर्स के पांच डॉलर से ये प्रोजेक्ट लॉन्च हुआ था, डेढ़ सौ डॉलर्स तक ये प्रोजेक्ट गया, वहां से फिलहाल जो है वो नाइन्टी थ्री सेंट्स पे है। सो कितने परसेंट ये टोकन जो है वो गिर चुका है अपने ऑल टाइम हाई से, तो तुम यहाँ देखोगे तो ऑलमोस्ट नाइन्टी नाइन परसेंट, मतलब सब खत्म हो चुका है। ओके, ऑल टाइम लो से अभी भी 83% ऊपर है, जो अगेन कोई बड़ी बात नहीं है। और 2020 में ये प्रोजेक्ट आया था, टिल डेट ये प्रोजेक्ट जो है वो डेवलपमेंट कर रहा है। और मैं वही कह रहा हूँ, जो प्रोजेक्ट्स लगातार डेवलपमेंट करते हैं ना, उनके प्राइस में भी वो चीजें दिखती ही है। ओके, सो इन लोगों ने रिसेंटली यहाँ दिखाया है, तुम अगर देखोगे तो 2022 इन्होंने इतने बुरे वक्त में भी ये लोग लगातार डेवलपमेंट्स करते रहे। इन्होंने एक ये आर्टिकल लिखा है, उस आर्टिकल में उनका इकोसिस्टम भी अगर तुम देखोगे तो काफी बड़े प्रोजेक्ट्स भी है, चाहे वो नियर है, फ्लो है, एप्टॉस है, DOT कुसामा, क्योंकि उसके ऊपर ये टोकन बना हुआ है, coin market cap, coin gecko. So बड़े बड़े नाम है इनके साथ जो ऑलरेडी जुड़े हुए हैं। ओके, सो इसीलिए, और उसके बाद अगर तुम देखोगे तो ये इनके टूल किट जो है वो वेब थ्री प्रोजेक्ट, चाहे वो UNISWAP, एवे DOT, हम लोगों ने ऑलरेडी बात की। सो अच्छे प्रोजेक्ट्स के साथ ये लोग मिलके काम कर रहे हैं। 150 प्रोजेक्ट्स जो है वो ऑलरेडी इनकी साथ, इनके साथ पार्टनरशिप में है। ओके, सो तुम समझ सकते हो कि प्रोजेक्ट डेवलपमेंट बहुत कर रहा है, लेकिन प्राइस में अभी तक गेन्स नहीं आए। क्यों? क्योंकि कोई भी इसके बारे में बात ही नहीं कर रहा है। ओके, सो इसीलिए हमें ये प्रोजेक्ट जो है वो अभी पकड़ना है, हमें वेट नहीं करना है कि लोग इसकी बात करें, ये टोकन जंप करे और फिर हम लोग इसमें घुसे। नहीं, 8 मिलियन के ऊपर है, हम लोग एनीवेज हमारे प्रॉफिट्स में से निकाल रहे हैं, वेरासिटी, वेरासिटी में से one X, okay, file coin में से थोड़ा सा पैसा, क्योंकि अगेन फाइल कॉइन जो है वो मार्केट लीडर है, सो उसमें से मैं मेरा पूरा पैसा नहीं निकालूंगा, वो लॉन्ग टर्म के लिए वो टोकन है। ओके, वेरासिटी सिर्फ एक बेट था हमारा, क्योंकि वो बहुत सस्ता टोकन था और हमें ऐसा 100x गेनर चाहिए था, तो हम लोगों ने वेरासिटी को पकड़ा था। अदरवाइज उसके फंडामेंटल्स में कोई खास बात नहीं है। उसके, अ, ओनर्स जो है उन लोगों ने सर्कुलेटिंग सप्लाई के बारे में भी झूठ बोला। सो मैं वही कह रहा हूँ, जो प्रोजेक्ट ऑलरेडी झूठ के बेसिस के ऊपर बेस्ड था वो कितना आगे चलेगा। Okay, so again one X निकलेगा और वो इस टोकन में जाएगा जो एक्चुअल डेवलपमेंट्स कर रहा है। ट्विटर के ऊपर कम्युनिटी बहुत स्ट्रांग है, DOT ने रिसेंटली इनके बारे में जो है वो ट्वीट किया है। ओके, सो कहाँ गया वो, अ, तुम देख सकते हो युगांडा जाके ये ऑलरेडी डेवलपमेंट करके आए हैं, बड़े-बड़े एक्सचेंजेस के ऊपर लिस्ट हो रहे हैं। फिलहाल ये Binance या Kucoin के ऊपर नहीं है, इसीलिए ये टोकन पंप नहीं हुआ। ओके, ये यहाँ था जैन 2 को, जहाँ DOT ने इनके बारे में ट्वीट किया। So again web 3.0, metaverse, NFTs, decentralise storage, तो सब मसाला है इस प्रोजेक्ट में, सब का सब। ओके, सो इसीलिए इसे जिस दिन फेम मिला ये टोकन बिना रुके दौड़ेगा। सो मैं इसे यहाँ जरूर बाय करूंगा। देखो मेरे लिए बाइंग जो है वो बहुत सिंपल है। फिलहाल ये टोकन एक छोटा सा पंप देखा है। सो अगर तुम देखोगे तो अपने ऑल टाइम लो से ओके, ये टोकन ने ऑलरेडी हंड्रेड परसेंट का गेन देख लिया है, ऑलरेडी हंड्रेड परसेंट का। सो इस जोन पे या इस प्राइस पे मैं इसे बिल्कुल बाय नहीं करूंगा। मेरे लिए सिंपल सा फंडा क्या है, चाहे आठ मिलियन का चाहे कहीं भी हो, हमें हमारे टेक्निकल नॉलेज को जो है वो कभी भी इग्नोर नहीं करना है। ओके, तुम देखोगे ये यहाँ बैठा है रेजिस्टेंस के पास, अगर ये इस एक डॉलर को ब्रेक करता है, सिंपल मैं GateIo पे जाऊंगा, अलर्ट लगा के रखूंगा, ब्रेक करता है भैया मैं वेट करूंगा एक और दिन की कैंडल का, उसको वहीं बाय करूंगा और होल्ड करूंगा उसके नेक्स्ट टारगेट के लिए जो है यहाँ चौदह डॉलर्स नहीं, ओके, लेकिन लॉन्ग टर्म वो भी मिल सकता है। सो यहाँ अगर तुम देखोगे तो तीन डॉलर्स पैसा तीन एक्स, यहाँ से वन एक्स निकालो, बाकी सब छोड़ दो एक सौ अस्सी डॉलर्स तक जाने के लिए अगर वो जाता है तो। नहीं जाता है तो भैया ठीक है, तुम्हारा वैसे भी कहीं पैसा कुछ जाने नहीं वाला है। ओके, ये एक सिनेरियो है। दूसरा, अगर वो एक डॉलर ब्रेक नहीं करता है तो भैया मेरे लिए फंडा बहुत सिंपल है, वो वापस यहाँ आएगा, एक हायर लो बनाएगा और फिर ये सब प्रोसेस स्टार्ट करेगा। तब मुझे ये टोकन मिल जाएगा सिक्सटी नाइन, मतलब सेवेंटी सेंट्स के नीचे लगा दो। तो तुम्हें बेसिकली दो अलर्ट लगाने हैं, price goes above one dollar, price goes below seventy cents. तुमने अगर सत्तर सेंट्स पे इसे पकड़ लिया, ओके, इन केस अगर ये मौका हम लोगों को मिल गया तो मेरे भाई तीन सौ उन्नीस परसेंट के गेन्स है और सिर्फ आठ मिलियन का है यार, सिर्फ आठ मिलियन मतलब उसका मार्केट कैप है। Binance के ऊपर लेस हुआ, बैठे बैठे पचास मिलियन मिल जाएंगे। पचास मिलियन मिले तो मेरे भाई तुम सीधा जो है वो यहाँ से चार पांच डॉलर्स के करीब होके जो क्विकली तुम्हें फाइव से सिक्स एक्स के गेन्स दे देंगे। ओके, बट तुम देखो प्रोजेक्ट के ऊपर रिसर्च करो, क्योंकि देखो मुझे ये प्रोजेक्ट अच्छा क्यों लगा, क्योंकि मैं जिन चीजों के बारे में ऑलरेडी फैसिनेटेड हूँ, चाहे वो मेटावर्स है, चाहे वो वेब थ्री पॉइंट ओ है, राइट, वो ऑलरेडी उन सब चीजों में इन्वॉल्व है। और दो हज़ार बाईस इतना बुरा था कि अगर ये एक स्कैम प्रोजेक्ट होता, तुम देखो बहुत छोटा प्रोजेक्ट है, ये कोई ऐसा बड़ा प्रोजेक्ट नहीं है। आठ मिलियन डॉलर सिर्फ इसका मार्केट कैप है। तुम स्टोरेज टोकन्स में भी जाके देखोगे तो भैया ये यहाँ है नीचे सेवन एटी सेवंथ रैंक के ऊपर। ओके, सो इतना छोटा प्रोजेक्ट, अगर मार्केट इतनी बुरी है तो शायद ये सरवाइव ही नहीं करता, बट इन्होंने हिम्मत नहीं हारी और लगातार डेवलपमेंट्स किए। ओके, सो ये जो है मुझे इस प्रोजेक्ट के ऊपर बहुत स्ट्रॉन्ग बिलीफ दे रहा है। ओके, बट अगेन मैं वही कह रहा हूँ कि मैं टेक्निकल्स पीछे नहीं छोड़ूंगा, मैं वेट करूंगा, या तो भैया एक डॉलर ब्रेक करो या वापस मुझे सत्तर डॉलर पे अपॉर्चुनिटी दो। और altcoins तुम्हें हमेशा मौका देते हैं, कुछ भी हो जाए वो तुम्हें हमेशा मौका देते हैं। सो इसीलिए हमें जो है वो पीछे नहीं भागना है। फंडा बहुत सिंपल, एक डॉलर नहीं तो सत्तर सेंट्स। ओके, बट अगेन अपनी रिसर्च जरूर करना, बट मुझे प्रोजेक्ट काफी अच्छा लग रहा है। ओवरऑल बिटकॉइन बहुत अच्छा है, बाईस पांच सौ के करीब हम लोग हैं, इसमें कोई बुरी बात नहीं है। वीकली कैंडल बहुत स्ट्रॉन्ग क्लोज हो रही है।
अब मुझे इंतजार है तो सिर्फ एक और हफ्ते का, जहां मुझे ये मंथली कैंडल ऐसी क्लोज चाहिए। ये कैंडल ऐसी ही क्लोज हुई तो तुम भैया वापस जो वो उन्नीस नौ सौ या जो वो गैप है हमारा बीस हजार वाला, वहां ऑल इन हो जाओ, आंखें बंद करके, कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। और अगेन हम लोगों ने लगातार डीसीए किया है तो अभी पीटीए करने का टाइम है, मेक श्योर वो करते रहना। ओके, चलिए आज के वीडियो में बस इतना ही। वीडियो पसंद आई है तो लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। तुमसे कल मुलाकात होगी दोस्तों। Thank you so much.